दोस्तों, कुछ दिन पहले मैं आप लोगों को एक वीडियो के माध्यम से बताया था कि किस तरीके से तेजस मार्क वन एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को और एनहेंस करने के लिए प्राइवेट सेक्टर कंपनियों को जोड़ने का बात कहा जा रहा है और किस तरीके से अगर private sector company Tejas mark one A एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट में जुड़ता है तो सालाना एक एयरक्राफ्टों से भी अधिक एयरक्राफ्टों का प्रोडक्शन भारत में हो सकेगा। और दोस्तों, अब रिपोर्टों में क्लेम किया जा रहा है कि खाली Tejas mark one A aircraft नहीं बल्कि एयरफोर्स के चीफ के तरफ़ से ये भी एडवोकेट किया जा रहा है कि तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट में भी प्राइवेट सेक्टर कंपनियों का इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए ताकि भविष्य के डिमांड को आसानी से पूरा किया जा सके। अब दोस्तों, मीडिया रिपोर्टों में क्लेम किया जा रहा है कि हाल ही में इंडियन एयरफोर्स के चीफ वी आर चौधरी के तरफ़ से एक इंटरव्यू में इंडियन एयरफोर्स के बढ़ते हुए डिमांडों को देखते हुए भारत के स्वदेशी एयरक्राफ्ट खास करके तेजस मार्क टू जैसे एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को और एनहेंस करने का डिमांड किया गया। और उनके तरफ़ से ये भी बताया गया है कि इन डिमांडों को पूरा करने के लिए इन एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट में प्राइवेट सेक्टर कंपनियों को भी जोड़ना चाहिए, जिससे कि नो डाउट एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन और इंक्रीज होगा। अब फ़िलहाल दोस्तों, तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट को देखा जाए तो लगभग लगभग इसका जो पहला प्रोटोटाइप है वो तैयार हो चुका है और साल 2025 के अंत तक शायद ये प्रोटोटाइप को रोल आउट भी कर लिया जाए, जबकि वहीं पे भारत के द्वारा तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को इस दशक के अंत से पहले मतलब साल दो तक प्रोडक्शन लाइन में लाने का भी तैयारी किया जा रहा है, जबकि इंडियन एयरफोर्स के अगर रिक्वायरमेंट को देखा जाए तो मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक इंडियन एयरफोर्स कम से कम 200 एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े के लिए चाहता है। हालाँकि ये जो संख्या है, ये एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन के साथ आने वाले समय में और बढ़ सकता है। पर इंडियन एयरफोर्स के अगर इन 200 एयरक्राफ्टों के रिक्वायरमेंट को भी फुलफिल करना है, तब भी सालाना 24 एयरक्राफ्टों के दर पे तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों का प्रोडक्शन करना पड़ेगा। हालाँकि रिपोर्टों में ये भी क्लेम किया जा रहा है कि जो प्रोडक्शन रेट है वो तेजस एयरक्राफ्टों का इनिशियली 16 एयरक्राफ्टों का ही हो, जिसे बाद में बढ़ा के करीब करीब 24 एयरक्राफ्ट तक किया जाएगा। लेकिन Indian air force Tejas mark two एयरक्राफ्टों के जो प्रोडक्शन है उसे और एनहेंस करना चाहता है और इसे लेके हाल ही में ही डिफेंस सेक्टर कंपनियों के साथ, खास करके गवर्नमेंट ओन कंपनियों के साथ एक डिस्कशन हुआ था, जहाँ पे कि प्राइवेट सेक्टर कंपनियों को इन प्रोजेक्टों में जोड़ने का भी बातों को रखा गया। इवन दोस्तों, इस मीटिंग के दरमियान इंडियन एयरफोर्स के chief air chief marshal V R Chaudhari के द्वारा प्राइवेट कंपनियों को तेजस एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन लाइन में जोड़ने को लेके काफ़ी ज़ोर दिया गया और उनका ये भी कहना है कि प्राइवेट कंपनियों को ऐसे प्रोजेक्टों में खास करके एयरक्राफ्टों के मैन्युफैक्चरिंग में अगर जोड़ा जाता है तो केवल मात्र प्रोडक्शन ही एनहेंस नहीं होगा, बल्कि इंडियन एयरफोर्स को और जल्दी एयरक्राफ्टों का डिलीवरी भी मिलेगा, जिससे कि इंडियन एयरफोर्स के जो ग्रोइंग डिमांड है वो तो पूरा ही होगा। साथ में इंडियन एयरफोर्स अपने बेड़े से जो पुराने एयरक्राफ्टों को जल्द से जल्द रिटायर करना चाहता है, उस रिक्वायरमेंट को भी पूरा किया जा सकेगा। दोस्तों, आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के सहारे इंडियन एयरफोर्स अपने बेड़े से मिराज 2000 जैगुआर और मिग 29 जैसे एयरक्राफ्टों को रिटायर करना चाहता है। और फिलहाल इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में इन एयरक्राफ्टों का संख्या करीब करीब 12 स्क्वाड्रन तक है और अगर इन सभी एयरक्राफ्टों को तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के द्वारा रिप्लेस किया जाता है तो नो डाउट इंडियन एयरफोर्स को 240 से भी अधिक तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों का रिक्वायरमेंट होगा। हालांकि इंडियन एयरफोर्स का जो अल्टीमेट गोल है वो कम से कम बयालीस स्क्वाड्रन का है, पर इंडियन एयरफोर्स के पास फिलहाल तीस स्क्वाड्रन एयरक्राफ्ट ही अवेलेबल है। मतलब पुराने एयरक्राफ्टों को रिप्लेस करने के साथ साथ स्क्वाड्रन स्ट्रेंथ को एनहेंस करने के लिए और बयालीस स्क्वाड्रन के आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए अतिरिक्त मात्रा में और एयरक्राफ्टों को भी खरीदना पड़ेगा। मतलब काफी अधिक संभावना है कि 200 तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को खरीदने के बाद इंडियन एयरफोर्स के तरफ से और अतिरिक्त मात्रा में तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को खरीदने का इरादा बनाया जा सकता है। मतलब जिस तरीके से 123 तेजस मार्क वन और मार्क वन ए ऑर्डर के बाद और अतिरिक्त 97 एयरक्राफ्टों को लेकर प्लान बनाया जा रहा है, उसी तर्ज पे इंडियन एयरफोर्स के द्वारा कम से कम 300 से 350 तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को खरीदा जा सकता है। लेकिन अगर प्रोडक्शन रेट स्लो होता है, मतलब 18 से 20 एयरक्राफ्टों के दर पे एयरक्राफ्टों का प्रोडक्शन होता है, तो 300 से 350 एयरक्राफ्टों के रिक्वायरमेंटों को पूरा करने के लिए कम से कम 19 से 20 साल का समय लगेगा। और इतने लंबे समय तक मुझे नहीं लगता है कि तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन लाइन को रन करने के इंटरेस्ट में इंडियन एयरफोर्स है। मतलब संभावित इन एयरक्राफ्टों के रिक्वायरमेंटों को 8 से 10 साल के अंदर पूरा करने के इरादे के तहत ही इंडियन एयरफोर्स आगे बढ़े। और वहीं पे दोस्तों अगर एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को और एनहेंस नहीं किया जाता है तो संभावनाएं काफी कम है कि इंडियन एयरफोर्स के तरफ से अतिरिक्त तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों का ऑर्डर प्लेस किया जाए। मतलब इनिशियली तो इन एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन रेट को अगर 18 से 20 तक रखा जाता है तो इससे इंडियन एयरफोर्स को कोई इशू नहीं होगा, लेकिन प्रोडक्शन शुरू होने के एक से दो साल के अंदर कम से कम एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन रेट को 35 टू 40 पर ईयर करना पड़ेगा। और ये केवल मात्र तभी पॉसिबल है जबकि प्रोडक्शन लाइन में और सप्लाई चेन में प्राइवेट सेक्टर कंपनियों को जोड़ा जाएगा। हालांकि एएमसीए एयरक्राफ्टों को लेकर अभी से ही एक तैयारी किया जा रहा है कि कैसे प्राइवेट सेक्टर कंपनियों को प्रोजेक्टों में जोड़ के रखा जा सके और इसके लिए एक नया इनिशिएटिव मतलब स्पेशल पर्पज व्हीकल के इनिशिएटिव को उठाया गया है, जिसके अंतर्गत असल में प्राइवेट और गवर्नमेंट ओन कंपनियों के एक कंसोर्शियम को निर्माण किया जाएगा जो कि इन एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन का भूमिका निभाएगा। पर तेजस मार्क टू के लिए ये शायद अलग हो और शायद एक गवर्नमेंट ओन कंपनियों के प्रोडक्शन फैसिलिटी के साथ शायद प्राइवेट सेक्टर कंपनियों को भी ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी किया जाए ताकि उनके द्वारा भी एक प्राइवेट प्रोडक्शन फैसिलिटी को तैयार किया जा सके। अब एक तरफ दोस्तों यहाँ पे तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को लेके अभी से ही इंडियन एयरफोर्स के तरफ से एक बड़ा तैयारी किया जा रहा है, तो वहीं पे दूसरी तरफ तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों के जल्द से जल्द डिलीवरी को लेकर इंडियन एयरफोर्स के द्वारा हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के सामने अपने बातों को रखा गया। बेसिकली दोस्तों, air chief marshal V R Chaudhari के द्वारा तेजस एयरक्राफ्टों के डिलीवरी में डिले को लेकर कंसर्न जताया गया और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को इन सभी कंसर्नों को दूर करने के लिए एक तरीके से रिक्वेस्ट किया गया। और दोस्तों, ये जो तेजस एयरक्राफ्टों का डिलीवरी का डिले है, इसे दूर करना इसलिए भी आवश्यक है क्योंकि तेजस एयरक्राफ्टों का भूमिका इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में काफी महत्वपूर्ण रहने वाला है, क्योंकि एक तरफ जहां पे इन एयरक्राफ्टों के सहारे इंडियन एयरफोर्स अपने बेड़े के काफी महत्वपूर्ण गैप को भरेगा, तो वहीं पे दूसरी तरफ बड़े संख्या में इन एयरक्राफ्टों को इसलिए भी खरीदा जा रहा है ताकि इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में जो एयरक्राफ्टों की संख्या कम है उसे भी फील किया जा सके। अब दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि साल 2021 में मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा इंडियन एयरफोर्स के लिए करीबन 83 तेजस एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर 48,000 करोड़ रुपए के एक समझौता हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के साथ किया गया था और इन 83 एयरक्राफ्टों में से करीब करीब 73 तेजस मार्क 1 ए स्टैंडर्ड का एयरक्राफ्ट है और 10 Tejas mark one twin seated standard का एयरक्राफ्ट है। हालांकि समझौते के अंतर्गत इंडियन एयरफोर्स को मार्च 2024 तक एयरक्राफ्टों का डिलीवरी शुरू हो जाना चाहिए था, लेकिन अभी तक भी इंडियन एयरफोर्स को अपना पहला तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों का डिलीवरी नहीं मिला। मीडिया रिपोर्टों में क्लेम किया जा रहा है कि एयरक्राफ्टों के डिलीवरी ना होने के पीछे कई सारे कारण हैं, जिनमें सबसे बड़ा कारण इंटरनेशनल सप्लाई चेन डिस्टर्ब होना है। और वहीं पे आप लोगों को ये भी बता दूं कि सप्लाई चेन के इशू के वजह से अमेरिका के द्वारा भी एफ फोर जीरो फोर इंजनों का डिलीवरी डिले किया गया है और बिना एफ फोर जीरो फोर इंजनों के तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों का निर्माण संभव नहीं है। हालांकि एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि इसी महीने से हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को जनरल इलेक्ट्रिक के द्वारा इंजनों का सप्लाई शुरू कर दिया जाएगा, लेकिन वहीं पे रिपोर्टों में ये भी क्लेम किया जा रहा है कि इंजनों के सप्लाई शुरू होने के बावजूद भी इंजनों के सप्लाई शायद इतना अधिक रफ्तार में ना हो जो कि इंडियन एयरफोर्स के रिक्वायरमेंटों को तय समय पे पूरा कर सके। और दोस्तों, तेजस एयरक्राफ्टों के डिलीवरी में और तेज रफ्तार लाने के लिए इसी वजह से ही इंडियन एयरफोर्स के तरफ से हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के सामने रिक्वेस्ट किया जा रहा है। हालांकि सप्लाई चेन के इश्यूज के बावजूद भी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड तेजस एयरक्राफ्टों के डिलीवरी को तय समय पे करने को लेकर बातों को रख रहा है, जबकि पहला एयरक्राफ्टों का डिलीवरी जहां पे करीब करीब छह महीने के आसपास डिले हो चुका है, तो वहीं पे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड इसके बावजूद भी दावा कर रहा है कि आखिरी एयरक्राफ्ट का डिलीवरी तय समय पे हो जाएगा। और इसके लिए बताया जा रहा है कि अभी से ही हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड एयरक्राफ्टों के एयरफ्रेम के काम को कंटिन्यू रख रहा है ताकि एयरक्राफ्टों के इंजनों के डिलीवरी के साथ तुरंत ही एयरक्राफ्ट के असेंबली को अंजाम दिया जा सके और कम से कम समय के अंदर इंडियन एयरफोर्स को तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों के डिलीवरी शुरू किया जा सके। हालांकि दोस्तों, ये जो सप्लाई चेन का इशू और इंजन का इशू है, ये एकमात्र तभी सॉल्व हो सकता है जब अपने खुद के इंजनों को भारत डेवलप कर लेगा। भारत के द्वारा फिलहाल खुद के इंजनों के डेवलपमेंट को लेकर एक प्रयास चलाया जा रहा है, जिनमें कावेरी टू वो तो शामिल है ही, साथ में विदेशी कंपनियों के साथ मिलकर इंजनों को भी डेवलप करने का प्रयास किया जा रहा है, जो पहले AMCA मार्क टू एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होगा। हालाँकि इसके भविष्य में डेरिवेटिव वेरिएंट मतलब अधिक थ्रस्ट और कम थ्रस्ट वाले वेरिएंटों का भी डेवलपमेंट हो सकता है, जो अन्य एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल हो, जैसे कि तेजस मार्क टू और तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों के इंजन रिप्लेसमेंट के दरमियान इन इंजनों का उपयोग किया जा सके। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि भारत के द्वारा तेजस एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन और इसके इंजनों को लेकर जिस तरीके से काम किया जा रहा है, क्या ये भारत को आने वाले समय में मजबूत कर पाएगा या नहीं? कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यही पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।